कबर अब बोपाल से मिल रही है जहां क्रिशी मंत्री कमल पठेल ने कमलात पर निश्वानत साधा है राजीव गांधी फाउंडेशन को चीन से मिले चांद की चंडे की जांचों इसके साथी ततकालीन वानिच्जिय मंत्री कमलात की भूमी का सामने आई हैं मामला बेहत गंबीर है मामले के उच्चिस्तरी जांच होनी चाहिए कमलात और गांधी परिवार की निश्टा देश के प्रती या चीन के प्रती है राज्यु गांधी फाउंडेशन को जो चीन से चंडा मिला है उसमें ततकालीन वानिच्जिय मंत्री कमलात जी की भूमी का सा संबन चीन से हैं वो चीन के प्रती वफादार है या देश के प्रती है चलिए अब हमारे साथ विश्य समाधता जुगल की शूर्फ ओन लाइन पर जुड़ चुके हैं जुगल जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि यह पूरा मामला काफी जादा गर्माता जा रहा है अब इस प्रभाज जाने को बैं जारी करके बात कही थी कि कमल नाथ की चीनी एजेंट है या भारती नागरिक हैं यह उनको इसके बाद पूरी बीजेपी हम्रबार हो गई है आज किसी मंत्री कमल पटेल ने भी संबन में ब्यान जारी करके कहा है कि पूरे वानिजे का रहते हुए क कमल नाथ ने चीन की मरत की थी चीन से फंड आजजित किया था इसकी पूरी जाच होनी चाहिए तो निश्ची दूप से इसको सियासी रूप में भी हम देख सकते हैं कि अब बीजेपी को एक बड़ा मुद्दा मिल गया है पूर मुक्त मंत्री कमल नाथ पर के खिलाफ तो लगातार बीजेपी इसमें हमला बर होती जा रही है ये बिल्कुल जुगल लोप चनावों में अब ये चीनी सियासत देखने को मिल रही है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुनने के लिए तो तत्कालीन जिवाने चुके अर्मंत्री कमल नाथ की फूमी का इसमें सा रही है और गंभीरता के साथ इसमें दिखाई दे रही है